न सच सुनना चाहता है न सच बोलना चाहता है न सच सेहन करना चाहता है क्योंकि कानून विवस्था राज्य की जब्मेदारी है और बहुत सारे राज्यों में देखा गया की बहुत कुछ घटने के बाद भी कोई उचित कदम नहीं उठाएगे और ऐसी घटनाएं मानवता को शरमसार भी करती है लेकिन कुछ लोग राजनितिक चश्मे से ही सब चीजों को देखते है अब एक और नारी अस्मिता, नारी अस्मिता बिहार में तार-तार है नितिष्ट तजश्वी के चश्मे से बिहार में बहार ही बहार है उनको वहाँ पर बेगू सराय में जो घटा वो आप सब के सामने है लेकिन मुख्य मंत्री उप मुख्य मंत्री के तरफ से एक शब्द ना आना ये दिखाता है कि महिलाओं के प्रती अपराद भड़ भी रहा है और अपराद करने वाने को सरक्षन भी मिलता है एक और राज्यस्थान है जो टूरिजम की दृष्टी से बहुत महत्यपुने बहुत खूपसूरुत राज्या है संस्कृती बहुत और राज्यस्थान में टूरिस्ट इतने आते हैं कि उसके कई कारण हैं बहुत अच्छा सब कुश था लेकिन पांच वर्षों में राज्यस की अपराद की हुई एक शान्त राज्य सुरक्षित राज्यस पिछले पांच वर्षों में नंबर वन महिला अपराद में बन गया है एक लाक नौ हजार महिला अपराद की घटनाएं पिछले चार वर्षों में 33,000 महिलाओं के साथ दुशकरम की घटनाएं राज्यस थान में 22 प्रतिशे देश की महिला दुशकरम की घटनाएं राज्यस थान में ये अपने आप में राज्यस्तान को नंबर वन महिला अपराध में बनाता है और कुल मिलाकर लगबग 10 लाग से ज़्यादा अपराधी घटनाओं को रिजिस्टर किया गया अपरधान मंत्री जी ने कहा था कि महिलाओं पर अपराध की घटनाओं पर राज्यों को कड़े कदम उठाने चाहिए और सोनिया जी और राहुल गांदी जी के आदेश पर मुख्य मंत्री अशोग इलोजी ने कड़े कदम उठाए और अपने ही एक मंत्री को बर्खास्त कर दिया बर्खास्त इसलिए किया कि राजेंदर गुड़ा जी ने राज्यस्थान की हालाद पर चिंता व्यक्त की कि दूसरे राज्यों को छोड़के राज्यस्थान में जो महिलाओं के खिलाफ अपराद की घटनाएं बढ़ रही है उसकी चिंता की जाए चर्चा की जाए और मुखे मंतरी अशोग गैलो जी ने राहुल गांदी जी सोनिय गांदी जी के अदेश पर उसको भरकास्त कर दिया और उन्होंने क्या कहा रेजिंदर सिंग उडाजी ने कि विधान सभा में मैं सीम से वान और जवाब मांगूंगा और बड़ी बात ये कही है किसी और नहीं जो साड़े चार साल राज्यस्तान की सरकार में अशोग गैलो जी की सरकार में मंतरी रहे उन्होंने कहा परदेश में सीम का इकबाल खतम हो गया है यह बहुत बड़ी बात है एक जो आपका मंत्री साड़े चार साल आपके साथ रहा उनका राज्यस्थान में अराजकता का महौल है CM विधानसवा में आते हैं ना आते हैं ना जबाब देते हैं और यह मैं नहीं कह रहा जी ये राज्यस्थान में कॉंग्रेस के मंत्री ही अपने मुख्य मंत्री से सवाल खड़े करते हैं एक मंत्री तो यह हैं जिन्होंने हिम्मत करके महिला अपराद पर कोई बात कही दूसरे मंत्री जिनको उन्हें शै दे रखी है और सरक्षन दे रखा है सोनिया जी राहुल जी के आदेश पर जिनको बचाने का काम किया है अशोग एहलो जी ने वो शांती दारिवाल जी क्या कहते हैं जब महिला के साथ बलातकार की घटना हुई अपराद की घटना ही तो उन्हें कहा ये मर्दों का परदेश है और पूरे कॉंग्रेसी ठाका मार के हसते हैं मंत्री और विधायक और मजाग उड़ाते हैं सोनिया जी प्रियंका जी राहुल जी इस पे कोई जवाब नहीं देगा के कॉंग्रेस पार्टी का मलिका और घरगे जी से मैं कहता हूँ और मैं तो इतना ही कह सकता हूँ मैं तो यूपी चुना में जब सह पर भारी था तो प्रियंका जी बड़ी-बड़ी बाते करती थी लड़की हूँ लड़ सकती हूँ बस राज्यस्तान नहीं जा सकती हूँ बिहार पर मुँँ में दहीं जमा सकती हूं और बंगॉल पर होट सिल सकती हूं लड़की हूँ राजस्थान नहीं जा सकती हूँ और कोई महिला परात की अबाज उठाए तो मुख्य मंत्रिय अशोग गैलोत कहके उनका अस्थीफा करवा सकती हूं लड़की हूँ लड़ सकती हूँ शांती धारिवाल ये कहे मर्दों का परदेश है तो ठाके मा के हसले ना बचाने के लिए मैं तुम्हार ले लड़ सकती हूँ अरे राज्यस्थान में अपराधिक घटनाएं महिलाओं पर कौन-कौन सी हुई जरा एक पर सोचिये तो सही मुख्यमंत्री के घर से पांच किलोमेटर दूरी पर वैशाली नगर में एक बच्चे के सामने उसकी मा की इज़्जत लूटी जाती हूए उसको मरने पर मजबूर किया जाता है करोली में युवति का अफरन करके गैंग रेप करके गोली मारी जाती है एसिड गिरा जाता है फिर कुई में डुबा दिया जाता है दौसा में आदिवासी महिला का अपरण करके गैंग रेप करके एसीड डालके उसकी भी हत्या कर दी जाती है उदेपूर में आठ साल की बच्ची के साथ दुशकरम करने के बाद आठ टुकडे करके फैंक दिया जाता है जंगल में बीका निर के खाजुवाला में दो पुलिस वाले शामिल होते हैं बलातकार में लेकिन गिरफतारी पहले दिन नहीं होती सिसी टीवी कैमरा में है तब भी उसके बाद जोदपूर में जिसको भाई जैसा माना था ऐसे तीन लोगों ने दरिंदे कहूंगा मैं तो जिन्होंने दुशकरम करने का काम किया और ये मुख्य मंत्री का ग्रह जिला है अरे मुख्य मंत्री तो सोय हैं लेकिन जो लड़की हैं लड़ सकती हूँ वो कहा है जो बॉर्डर से चले गई करोली के पास से लेकिन वहां नहीं जाने का दम भर पाई जहां करोली में दलित युफ्ती के साथ गैंग रेप करके एसिड तैंके उसको मार दिया जाता है दलित हो युफ्ती हो महिला हो इनके खिलाफ राज्यस्थान नंबर वन अपराद की दृष्टी से महिला अपराद की दृष्टी से बना है बेंगॉल भी पीछे नहीं है बेंगॉल में चुनाब में बंब और हत्या बैलेट से यादा बंब की घटनाएं सुनने को मिली हत्या के मामरे हत्या और हिंसा के मामरे रास्ते सत्ता हत्याने का काम किया गया लेकिन पश्चिम बंगॉल में मैं आप सब के सामने कहना चाता हूँ ममता बनेर जी जी ना जाने आपके दिल में ममता बची है के नहीं बची है ये सवाल खड़ा होता है बंगॉल के हावडा में इंसानियत शरम सार हुई है लेकिन सब के होंट सी ले हुए हैं जी हावडा के पांचला इलाके में पंचाय चुनाव के मद्दान से पंचाय चुनाव के मद्दान के दिन 40 से ज़्यादा टी-म-सी के गुंडों ने महिला को निर्वस्त करके घुमाया प्रत्याशी को पीटा गया बेजिति की गई और यही नहीं बेंगौल के ही माल्दा में एक जो वीडियो वाइरल हो रहा है मैं तो ऐसे वीडियो दिखाऊंगा भी नहीं शेर भी नहीं कर सकता लेकिन जहां पर दो महिलाओं को पीट-पीट कर अर्धनंग किया जा रहे और नंगा करके उनको जैसे गुमाया जा रहा बेंगौल से लेके बिहार से लेके राज्यस्थान तक त्रिणमूल हो जेदी हो आरजेडी हो कॉंग्रेस हो इनके शाशित राज्यों में महिलाओं के खिलाफ अपरात की घटनाएं बढ़ रही है और सरकारे मुक दर्शक बनके बैटी है ये गटबंदन की बात करते हैं उस गटबंदन के निताओं के ओपर देखिए एक भी इस बात को लेकर अपनी बात नहीं कहता है और कहांगे वो अवार्ड वापसी वाले लोग कहांगे कैंडल मार्च वाले लोग कहांगे फ्रीडम आफ स्पीच वाले लोग क्या बेंगौल, बिहार, राज्यस्तान में महिलाओं के साथ होती घटनाओं पर वो मुक दर्शक बनके बैठे रहेंगे और जो मर्दों वाला परदेश कहकर ठाके मारते हैं उस पे खडगे जी आप क्या पूरा गांदी परिवार भी मुक दर्शक बनके बैठा रहता है सवाल खड़े होते हैं आपके सामने और बिहार, बंगौल की यही नहीं बहुत सारी घटनाएं जी फरवरी दोहजार बीस में हल्दिया में मा बेटी के साथ सद्दाम हुसेन और मंजूर मलिक के नाम दरिंदों ने रेप करके उनको जला कर मार दिया पश्चिम मैदनीपूरा में डेबरा में टीमसी के कुंड़ों ने आदिवासी महिला के साथ दुष्करम के बाद हत्या की पंदरा जुराई को 2020 में नदिया जिला के कृष्चन नगर में युवा कारेकरता की हत्या कर दी गई और अप्रेल 2018 में दक्षिन 24 परगना में बीजेपी के महिला कारेकरता की पटाई करके उनको भी निर्वर्स करके घुमाया गया तीन फरवरी 2020 को पच्चे मेंगॉल के दक्षिन दिनाजपूर जिले में कॉंगरेस त्रिनमुल के ही एक नेता ने कतित गुंडों के साथ दो महिलाओं के पाउं पैर पाउं बांद के हाथ पैर बांद कर जमीन पर घसीटा भी अभदर वेभार भी किया हरकतें की यह सब जनता के सामने हैं लेकिन शायद नाशनल मीडिया के परे हैं उन लोगों की अवाज जो कभी बाकी मुद्दों को लेकर आते हैं इन घटनाओं पर चुप रहते हैं कितनी गिनाओं कितनी ऐसी महिलाओं के साथ दुशकरम की घटनाओं जिनकी आप बीती आपको सुन मुझे तो कहते हुए भी कई बार शरम आती है जिस तरह की घटनाओं इन राज्यों में खट रही हैं लेकिन जो राज्य बेंगौल कभी भारत के लिए ऐसे नेताओं के योगदान के लिए जाना जाता था जिनका बहुत बड़ा योगदान आजादी से पहले आजादी के भी रहा आज वो बेंगौल शरम सार हो रहा है ममता जी के राज में अपराद आतंक और महिला अपराद की घटनाओं को बहुत बन मिल रहा है और सरक्षन मिल रहा है पुस्ट्राइब टीबी एक इन नीगरज हूं नीजटिन इंडिया से सवाल ये कि अभी थोड़ी ज़प पहले राजस्थान के मुख मतरी ने प्रेस्वागत तक शी नुख प्रधान मतरी नरेन मोदी ने भी राजस्थान का जीगत इन बयान में अशोग्या लोग का कहना एक सवाल मुख मंतरी जीगता हूं कानून वियस्ता राजस्थान की क्या मुख मंतरी राजस्थान की जिम्मेदारी है कि नहीं है किया जब उनका अपना चहेता मंतरी कहता है महिला अपराद पर अत्याचार पर दुशकरम पर की मर्दों का परदेश है तो उसमें अशोग गलोट शरमसार होते हैं के नहीं होते हैं जब उनका अपना मंतरी राजिंदर गुड़ा सवाल खड़ा करता है कि मुख्य मंत्री ना विधान सवा आते हैं ना जवाब देते हैं तो उस पर मुख्य मंत्री का क्या कहना है मेरा शोग एलो जी से सवाल है कि जब उनके अपने मंत्री ने कहा कि सीम का इकबाल खतम हो गया तो क्या मुख्य मंत्री इस्तीफा देंगे के नहीं देंगे जब उनके अपने जिले में ग्रह जिले में हत्या कर दी जाती है जला दिया जाता है और उनके अपने मुखे मत्री नवाज जैपूर से पांच किलोमेटर की दूरी पर वेशाली नगर में महिला के साथ दुशकरम करके उसको मरने पर मुझे नहीं पता लेकिन मेरा सवाल कॉंग्रेस के अध्यक्ष खडगे जी और गांधी परिवार के इन सभी नेताओं से है कि राज्यस्थान की जिम्मेदारी क्या भूल गए है अरे जितने महीने सरकार है उतने महीने तो अपनी जिम्मेदारी निभाए और परधान मंत्री जी ने सक्त शब्दों में कहा है कोई भी हो कितने भी हो सब के खिलाफ कड़ी कारवाई होनी चाहिए और होगी लेकिन राज्य के मुख्य मंत्री चाहे बेंगौल हो बिहार हो राज्यस्थान हो अपनी जिम्मेदारी से नहीं भाग सकते है Mohit what time is now में चिरिप्रेट ऑर इंचे बड़िगाट कि आरीद ओर में उदिर दीजिए एंचार में लिफेंट फिर संपल्ड एंप्ट्ट इना में थैर राजशतन आपना इंट इना इंगोल और अवर और मनमनिपूर a crime against woman is a crime against woman and the action must be taken as per law and the law and order is the state subject the state has to take the action why there is a delay and why there is a why they are in a denial mode to take action why the shelter is being given to those people who are involved in the molestation or in a rape like incidence or any crime against women who is giving shelter to them that's a big thing and my big question to all the opposition leader is will they send a delegation of the opposition leaders to the states like Rajasthan, Bengal and Bihar क्या विपक्ष के नेता एक delegation Rajasthan Bengal और Bihar भेजेंगे वहाँ पर महिलाओं के खिलाब हुए अपराद की घटनाओं पर देखने के हमने यहाँ से भारती अंता पाटी के राश्टिय ध्यक्षी ने एक महिला सांसदों का डेलिगेशन पश्चि मेंगौल भेजा और मैं आपको बताना चाहता हूँ जब वो महिला सांसदों का बेंगौल में जाकर वहां का फीडबेक लेने से इतना है तो वहां की रहने वाली महिलाओं पर क्या बीती होगी आप बीती क्या सुनाई होगी आप कलपना नहीं कर सकते कितने भै के वातावरण में पश्चि मेंगौल में महिलाओं जी रही हैं और जहां पर एक महिला मुख्य मंत्री हो जिसका नाम ममता हो लेकिन ममता ना हो ममता दीदी क्या बना दिया बेंगौल को देवेंद्र पडासर इंडिया टीवी जहां तक पार्लिमेंट का सवाल है मैं बहुत सबस्ट शब्दों में कहना चाहता हूँ भारती अंता पार्टी ने पहले दिन से कहा महिला अपराद की घटनाओं पर हम लोग चर्चा करने के लिए त्यार हैं चाहे वो मनिपूर की हो राज्यस्थान की हो बिहार की हो बेंगौल की हो और मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ अगर कॉंग्रेश शाषित दस साल कभी मैं किवल समय लूँ दोजार चार से चौदा का तो उस समय तो मनिपूर में छे-छे महिने बंद रहता था जी। कॉंग्रेश के उस समय के ग्रह मंत्री कभी गए भी हमारे यहाँ से तो मांने ग्रह मंत्री जी गए भी, चार दिन वहां बैठे भी और वहां पर पीस हो शांती हो सब दिशा में कदम उठाये गे हम अपनी जिम्मेदारी को भी समझते हैं, हम सही कदम भी उठा रहे हैं, और हम चर्चा भी सदन में करवाने के लिए बिलकुल तैयार हैं, लेकिन मेरा सवाल यह है कि विपक्ष चर्चा से क्यों भाग रहा है, ऐसी कौन सी बाते हैं जो विपक्ष को चर्चा शुरू करने से भैभीत क कर रही हैं, ऐसी कौन सी बाते हैं जो डर पैदा करती हैं विपक्ष में, देखे चर्चा क्या बहिशकार करने से हल निकलेगा कि चर्चा करने से, चर्चा करें हर विशे को उठाएं, क्यों नहीं दो दिन सदन चलने दिया, विपक्ष की क्या मजबूरी है, क्या किसी एक राजनितिक दल का एक नेता, अब सदन का सदस्या नहीं रहा, तो पिछला सदन भी नहीं चलने दिया, और इस बार भी पूरा सेशन ना चलने देंगे, क्या यहीं सोच हो गई है? अनामीका रतना, ETV वारत दुषकरम की घटनाओं की सूची में राज्यस्थान की लेकर बैठा हूं। मुख्य मंत्री अशोग गहलोजी जवाब दें, आपकी निकम्मी और निठली सरकार में, साड़े चार सालों में, राज्यस्थान नंबर वन महिला प्राद में क्यों बना? आपकी सरकार कारवाई क्यों नहीं कर पाई? आपके मुख्य मंत्री निवास से पांच किलोमेटर दूरी पर कैसे एक महिला के साथ दुषकरम किया जाता है? उसको जलने पर मजबूर कर दिया जाता है. आपके पुलिस के लोग रेप में इन्वाल्ड होते हैं और आप लोग गिर्फ तारीक लिए पहले दिन मना कर लेते हैं जबकि CCTV कैमरा की फुटेज है. टुकडे आठ साल की बच्ची के आठाठ कर दिये जाते हैं, आपकी सरकार निठली होके बैटी रहती है. आपकी विधायक दिवे मद्रेना जी, वो कहती है, पुलिस सुरक्षा में सुरक्षित मैसूस नहीं करती हूँ. आपके मंत्री रेजिंदर जी कहते हैं, कि मुख्य मंत्री का बाल खत्म हो चुका है, सरकार का बाल खत्म हो चुका है. ये छोटी घटनाएं नहीं है जी. आप उसका जवाब दिये बिना आप दूसरे पर ठीक राफोड़ने का काम करते हैं. महिला अप्राद, महिला अप्राद है, किसी भी राज्य में हो. इसलिए हमने कहा है कि कहीं पर भी हो, मनिपूर के मुख्य मंत्री ने सामने आके कहा है, कि कड़ी कारवाई की गई, लोगों को गिरफतार किया गया. और ये आप सभी चैनल्स ने दिखाया है. गिरफतारियां होई है, जान चल रही है, उचित कदम उठाये जा रहे हैं, और आगे भी उठाएंगे, कोई भी दोशी होगा उसको नहीं छोड़ा जाएगा, कितने भी होगे नहीं छोड़ा जाएगा, लेकिन ये बात, राज्यस्थान, बेंगौल और बिहार के मुख्यमंत्री से नहीं आई है. कुमार गौरो, निश्टिफोर. कि बिहार में जब कोई चर्चा करता है, कोई आंदूलन करता है, तो भारतियंता पाट्टी के एक वरिष्ट नेता को भी लाठी मार मार के मार दिया जाता है. बिहार का जंगल राज रिटर्न्स यो हो चुका है. और इसलिए मैंने कहा, कि नारी अस्मिता बिहार में तार-तार है, नितिश्ट जश्वी के चश्मे से बिहार में बहार ही बहार है. और जहां तक बेंगॉल की आपने बात की, मैं इतना ही कहूंगा, ममता, निर्ममता का प्रतीक है. यामीन, एनाई. देखिए, यही आप सब के सामने के एक चीज़ें आ रही है. अगर बेंगॉल में महिलाओं के कपड़े फाड़के उनको गुमाया जाता है, तो उसको कोई और रूप देने का प्रयास किया जाता है. बिहार में यही होता है, तो उसको कोई और रूप देने का प्रयास किया जाता है. और अगर राज्यस्तान में महिलाओं के साथ दुशकर्म करके हत्य कर दी जाती तो उसको भी छपाने का प्रयास किया जाता है लेकिन किसी एक राज्य में और ऐसी घटना घटी है तो उसको केंदर बिंदु बनाकर क्या महिला महिला में भी अंतर निकालते हैं मुझे दुख की बात यह है शाशी पन्जाज ने अगर ये कहा और मम्ता जी की सरकार में कहा जो एक महिला है और दूसरी महिला ने ऐसा बियान दिया तो आप समझ लीजिए वहांपे महिला भेबीत क्यों है वहांपे महिला अपराद क्यों है बेंगौल में कर वापपिस आए तो उसके पिछे कारण साफ दिखता है जी कि ऐसा ब्यान अगर वहां की बेंगौल की नेता दे रही है तो साफ दिखता है तो इसको पराध ही नहीं मान रही है मिलन सर्मा आज तक अन्तिम प्रस्ण है मेरा जिसके पास जो जिम्मेदारी उसको अपने जिम्मेदारी निभानी चाहिए और महिला अपराद की घटनाएं बंद हो समाज भी जागरू को और जिस महिला के खिलाफ अपराद हो जो इनवाल्ड उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाई कम से कम समय में हो यह हमारी मांग भी है और कानून वियस्ता राज्य का विशे है उनको कड़ी से कड़े कदम उठाने चाहिए महिलाएं सुरक्षित हों महिलाओं का सम्मान बड़े और महिला अपराद की घटनाएं बंद हो देश में इस दिशा में आगे बड़े हर राज्य को अपनी भूमी का निभानी चाहिए चाहे वो राज्यस्तान की अशोग गैलोजी अपने जम्मेदारी नहीं चोड़ा सकते चाहे राहूल गांदी जी प्रयंका जी या सोनिया जी ने जो भी निर्देश दिये हो कि महिला के सम्मान में या महिलाओं के हित में अगर किसी मंत्री ने अवाज उठाई तो इसको परकास करने का ओड़र दे दिया All right, so Union Minister Anurag Thakur over there lashing out at states like Rajasthan, Bihar and of course West Bengal as well in terms of how they have been looking out for women's security and what actions they've been taking against sexual violence that have been taking place in these states we'll keep